नमस्कार दोस्तों एक्जाम मैच्स किस लेर्निंग प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर से मैं आप सभी का वेलकम करता हूं दोस्तों आपकी डिमांड के ऊपर मैं एक लेक्चर प्रोवाइड कर रहा हूं आपको एक क्या इस लेक्चर को जो यह टॉपिक है इसको हम के चलिए एक सोपचास प्लस कोश्चन है ठीक है अगर एक लेक्चर हम बनाएंगे तो बहुत लंबा लेक्चर बन जाएगा और अभी इतना टाइम आपके लिए बचा नहीं है ठीक है जैसे कि आपको पता है नौ सुतंबर से आपके के एक्जाम शुरू हो रहे हैं ठीक है बट अगर आपका रेस्पोंस ही रहा इस लेक्चर के बाद तो मैं एक दिन में आपको एक दिन में आपको दो लेक्चर प्रोवाइड कर दूँगा ठीक है तो इसका मतलब क्या हुआ यह अगले तीन दिन में खतम हो जाएंगे और आपके सारे क्वेस्चन रिवाइज भी ह हो जाएंगे तो चलिए शुरुआत करते हैं पहला क्वेस्चन लेते हैं देखे क्या कह रहा है दि लेंथ इन सेंटीमीटर ऑफ डारेक्ट कॉमन टेंजेंट टू टू सरकल्स ऑफ रेडियाई 14 सेंटीमीटर और फाइव सेंटीमीटर फूज सेंटर्स आर सेपरेटिड बा है समझाने के लिए बट आप डारेक्ट यह फॉर्मूला एपलाई करेंगे एक्जाम में ठीक है तो डी सुकेयर यानि कि 40 का सुकेयर 40 का सुकेयर माइनस में आरवन माइनस आरटू का सुकेयर आरवन कितना है यह दिखे दो सरकल है आपके पास जिनकी रेडियस चौध है और पांच है तो आरवन माइनस आरटू का सुकेयर तो यह बन जाएगा आपका चौध है पांच गए तो नो नो का सुकेयर 81 ठीक है तो तो बिल्कुल easy question था आपके लिए ठीक है 1519 option D आपका correct answer होगा आगे बढ़ते हैं देखिए दोस्तों अगले question में क्या कहा रहा है in an obtuse angle triangle ABC the length of the longest side AB is 50 cm and one of the other two sides is 42 cm यानि कि बागी कि जो दो side बची उन में से एक की length 42 cm है करा if the area of the triangle is 294 cm so care what is the length in centimeter of its third side दिखिए भई एक आप obtuse angle triangle बनाई है ठीक है तो बना देते हैं भई मान लेते हैं यह obtuse angle triangle है और इसकी longest side है वह AB है तो मैं इस वाली length को AB मान लेता हूं यह longest side है इस triangle की ठीक है तो AB और यह ABC triangle है तो यह point C ठीक है जी longest side साइड आपको given है 50 ठीक है इनमें से एक side मैं इसको मान लेता हूं कितने given है 42 आपको नकाल लिए third side यह वाली अब यह कैसे निकाल पाएंगे देखिए आपको area given है ठीक है तो अब अब इस त्रिभुज का area कैसे निकलता है तो आपके लिए base और height चाहिए तो आप क्या करेंगे बहिए जो base वाली length है इसको आगे बढ़ाईए और इस पर एक perpendicular डाल लीजिए यहां से ठीक तो यह perpendicular हो गया अब आप इस पूरी triangle की बात करेंगा अगर मैं इस point को D अब भी नाम दे देता हूं तो ADC triangle में यह दिखिए आपका base कितना है यह कितना है भई दिखिए आप अगर मैं इसको h मान लेता हूं ठीक है अगर मैं इसको h मानता हूं तो पूरी triangle में area गिवन है पूरी triangle का तो आपका बनेगा दो से कट जाएगा यह 21 बार और 21 से कटेगा आपका 21 से कम 21 24 84 तो आपकी height कितनी आ जाएगी 14 ठीक है दोस्तों height आ जाएगी आपकी 14 तो यह length आगी आपकी 14 अब आप इस triangle की बात करते है ADC की नहीं तो ADC से पहले आप मुझे एक चीज़ बता यह पूरी triangle ADB की बात करें तो यह एक राइट AC विलकुल निकाल सकते हैं AC बढ़ाबर कितना होगा आपका अंडर रूट में 14 का सुकेर 196 में पलस में 6 का सुकेर 36 कितना बन जाएगा यह आपका जाए तो 232 का अंडरूट कितना आ जाएगा आपका चार बाहर ले लिजे चार का अंडरूट दो बाहर आ जाएगा तो कितना बचेगा भाई च्यार पंजे बीस और च्यार अठ्य बत्तीस तो अंडर रूट अठामन आपका करेक्टर अनसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी कि कि अच्छा क्वेश्चन था यह स्टार्ट मार्क कर सकते हो आगे बढ़ते हैं कि रहा है एक राइट एंगल ट्रेंगल है जिसका एरिया 600 मीटर सो कियर है इस टू भी मेड़ सच देट धी हाइपोटानिस डबल दी बेस देखिए मैं एक राइट एंगल ट्रेंगल बना देता हूँ आपके लिए कि कि रहा है इस ट्रेंगल में इसका एरिया 600 मीटर सो कियर है इसमेड सच देट हाइपोटानिस डबल दी बेस अगर मैं इस बेस को X मान लेता हूँ तो हाइपोटानिस कितना हो जाएगा 2X ठीक है जी इससे कितना ज्यादा है तो आप देख सकते हो भई इससे एक इस तो ज्यादा है तो यहां देखोगे 1 2 तो यह कितना जाएगा रूट थ्री रूट थ्री एक्स एक्सात में तो एक्स लगा दीजिए ठीक है जी एरिया गेवन है आपको 600 तो एरिया क्या होता है मैं भी बताया हूँ आपको एक बटे दो बेस इंटू में हाइट देखिए बिलकुल बेसिक चुक्त कॉमन चीज़ें यूज करिएं बट क कुछ अलग करने की कोशिस की है वागी कॉंसेप्ट वो ही है ठीक है तो एक्स इंटू में रूट थ्री एक्स ठीक है बेस इंटू में हाइट और यह गिवन है आपको 600 के बराबर ठीक है जी अब आप देखिए बही यह क्या बन जाएगा आपका रूट थ्री एक्सकेर रूट थ्री एक्सकेर कितिना बनेगा आपका नहीं तो आप एक कम कर सकते हो पहले और इसको सिंप्लिफाइ कर लिजिए वह रूट थ्री से अगर इसको आप 200 इंटू में तीन लिख लोगे इंटू में 200 इंटू में 3600 लिख लिए आपने ठीक है अब ये रूट 3 से ये 3 रूट 3 टाइम्स कर जाएगा ठीक है और 2 इधर जाएगा तो 400 रूट 3 बनेगा ये एक सुकेर बरावर 400 रूट 3 ठीक है अब आप X की वैलू निकालोगे तो ये तो आपका 20 आजाएगा अंडर रूट 400 रूट 20 आजाएगा बट यहां रूट 3 का भी रूट आएगा ठीक है अब आप देखें रूट 3 की वैलू क्या होती है आपके 1.732 और इसका आपको रूट लेना है तो 1.732 के आसपास कौन सा होता है अंडर रूट में 1.69 होता है ब से थोड़ा बढ़ाएगा तो आप इस में जब 20 इंटू में में 1.3 से थोड़ा बढ़ा लगाएंगे तो तेरह दूरी 26 यानि कि 26 पॉइंट सम्थिंग यानि कि उससे थोड़ा बढ़ा आएगा तो यानि कि 26 से बढ़ा एक ही ओप्सन है 26.32 ठीक है तो आंसौर होगा आप एक सरकल है ठीक है करा एडी एक टेंजेंट है तो हमने एक एडी बना लिया यह टेंजेंट है एडी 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 ठीक है जी करा एसी इसी केंट बहुई एसे सी पॉइंट तक एक सी केंट बनाया हमने ठीक है और जो सरकल को बी पॉइंट पर काटता है ठीक है या किаете cd डायामीटर है तो ठीक है भाइ सी डी पो डायमीटर ये राब डायमीटर और धीकम को येप टोटल केतना हो जाएगा बार है ठीक है आप से एक की लेन्थ पूछिए और ढूंढक को अब 2 गीवन है कितनी ईच्ल सेंतिमेटर ओह सेवन सेंतिमेटर एब आपको देखी रहा एक राइट एंगल है ठीक है आप एक और राइट एंगल बना लिजिए आपको पता है अर्धवुर्थ में बना एंगल 90 डिग्री का ठीक है और बना तर्वुझ सम कौन तरुझ और यह रेडियेस के बीच में 90 डिग्री ठीक है अब आप इन दो तर्बुजाओं को देखो गए एक तो यह छोटी तर्बुज c b d और यह पूरा ट्रेंगल c d a यह दोनों राइट रेंगल ट्रेंगल और सिमिलर है ठीक है कैसे वही दोनों तर्बुजाओं में यह एंगल common है अगर मैं इसको alpha मानता हूं यह 90 है तो यह 90- alfa ठीक है और बड़ी वाली टेंगल में यह 90-alfa तो यह 90-alfa ठीक है जी अब अब आप देखिए अगर मैं इस मैं अगर इसको जो मुझे यह वैल्यू चाहिए यह साथ है यह निकल जाएगी तो मैं टोटल वैल्यू निकल सकता हूं ठीक है अगर मैं 90 इस वाली ट्रेंगल में 90 माइनिस अलफा के सामने देखता हूं तो क्या देख रहा है आपको X ठीक है और इस बड़ी वाली ट्रेंगल में 90 माइनिस अलफा के सामने कितना है बार है ठीक है जी और अब देखिए इस छोटी वाली ट्रेंगल में अगर मैं देखूं तो 90 के सामने कितना है बार है अपॉन में इस पूरी ट्रेंगल में 90 के सामने कितना है पूरी ट्रेंगल में 90 ड में सेवन एक्स माइनस में 144 बड़ावर जीरो अब देगे गुणा करें तो 144 आना चाहिए माइनस का सम करें तो 7 आना चाहिए तो कोई भी देख के बता देगा इसे 144 होता है लगार यह मैंने इस का रखेंगे तभी की सोल है यही आप से पूछा है आंस्वर होगा आपका ऑप्शन डी ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं अच्छा क्वेस्टन था यह करा फाइंड दी एल्टिटूड इन सेंटिमीटर ओफ साइड अगर मैं एक ट्रेंगल बना देता हूँ आपके सामने एम एंटी एम एन और टी कहरा है अगर मैं यहां से प्रपेंडिकुलर डाल दू इस पर यह क्योंकि एक आई-स ट्रेंगल है ठीक है तो यह इसको मिड़ पॉइंट पर जाके मिलेगा यानि कि यह 24-24 हो जाएगा ठीक है बट एक्च्वल में आपको यह नहीं निकलना है मैं इस पॉइंट को नाम दे देता हूं कुछ भी मान लेते हैं एक्स नाम दे देते हैं चलिए ठीक है तो अब आप मैं इस ट्रेंगल की बात करूँ आपसे देखिए कौन से वाला जो मैं येलो कलर में दिखा रहा हूं आपको चाहे इसकी बात कर लीजिए एक ही बात है ठीक है तो आप मुझे एक चीज़ बताईए बहिए बारे दूनी कि यही चार तो कितना एंडर रूट 5 तो यानि कि 12 फांस आ जाएगा ठीक है आपसे पूछा है अल्टिटूड इस एंटी साइड पर अगर में यहांसे प्रपेंडिकूलर ढूल डाल देता हूं altitude डाल देता हूँ, ठीक है, मेरे से यही तो पूछा है, तो यहां से मैंने एक perpendicular डाल दिया, और इसकी length अगर मैं मान लेता हूँ, for example, h मान लेता हूँ, चलिए height ही तो है यह, अब इन दोनों triangles की बात करूँ, अगर मैं height इसको मानता हूँ, तो मेरा area कितना बनेगा, area बनेगा मेरा एक बटे दो, perpendicular कितना है, 12 है, root 5, into में height कितनी है, यह perpendicular तो यह बेस कितना है, 48, ठीक है, into में 48, यह triangle का area हो गया, बराबर, मैं इसको भी तो height मान के area निकल सकता हूँ, इस तर बुझ का, तो यह कितना बनेगा, आपका 1 बटे दो, यहा एक बटे दो, कटी जाएगा, ठीक है, 12, 3, 36, 12, 48, और 3 से कटेगा, यह 4 बार, ठीक है, तो कितना बन जाएगा, आपका h की value कितनी आ जाएगी, 4, 16, root 5, answer होगा, आपका, 16, root 5, देखे, कौन सा option है, option a, आपका correct answer है, दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, देखे, दोस्तों, अग बना लेते हैं, एक circle है, इसमें एक cyclic quadrilateral है, ABCD, तो बना लेते हैं भई, नाम दे देते हैं, ये, A, B, C, और D, ठीक है, अब कह रहा है, A, E, is drawn parallel to CD, वहीं, इस CD के parallel, एक line A, E, खींची जाती है, तो ये A point रहा आपका, और A, E, इसके parallel, इस तरीके से line कींच दी, मैंने, A, E, ठीक है, इसके parallel, ठीक है, जी, and B, A, is produced to F, B, A, को F तक produce किया जाता है, तो B, A, को भी produce कर दीजिए, भई, B, A, को मैंने F तक बढ़ा दिया, B, A, is produced to F, यानि कि F तक बढ़ा दिया, ठीक है, एंगल A, B, C, 85 है, एंगल A, B, C, A, B, C, B, ये 85 है, और हमें पता है, भई, जो हमारा cycle quadrilateral होता है, उसके आमने सामने के कौनों का योग 180 degree होता है, ठीक है, तो ये 85 है, तो ये कितना होगा, भई, 95, क्योंकि दोस्तों ये दोनों parallel है, ठीक है, A, E, और C, ये 95 है, तो ये भी 95 होगा, ठीक है जी, अब भई, ये 95 है, आप से कुछा क्या है, एंगल F, A, E, 24 है, एंगल F, A, E, ये 24 है, ठीक है, 24 degree है, आप से पूछा है, value of angle BCD, BCD, यानि कि ये वाला एंगल आप से पूछा है, अब आप ध्यान से समझे, दिखिए, भई, ये वाला एंगल, ये 95 है, और ये 24, तो ये total angle कितना होगा, 119, ठीक है, और ये पूरा, ये straight line पर बना एंगल, 180 degree, तो ये वाला एंगल कितने का बचा 61 का, ठीक है, और ये 61 का है, इनके आपनी सामने के कौनों का योग, 180 होता है, तो ये वाला एंगल कितने का बचा, 119 degree का, तो आंसर होगा, आपका 119, option D, आप इस तरीक किसे भी समझ सकते हो कि, ये जो exterior angle है, इस चतर भुज का, ये इसके सामने वाले internal angle के बराबर होगा, य ये भी ये C के parallel है, ठीक है जी, आगे क्या बोल रहा है, कह रहा है, एजी बराबर GD, यानि कि ये ये और आपका DH, यानि कि ये और ये आपस में बराबर है, सारी, ठीक है, then which of the following is correct, ठीक है जी, देखें, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये इसका midpoint है बिलकुल, ठ आप देखें, पहले options देखते हैं, triangle ACD, triangle ACD, is congruent to triangle BEH, B, AC, triangle ACG, यानि कि ये वाली triangle देखें, ये वाली triangle, इसके BEH, BEH, इसके congruent होगी, बिलकुल होगी, क्योंकि ये दोनों parallel है, तो इनके बीच में जो, आपकी, ये height बनेंगी, ये दोनों आपस में बराबर होगी, बिलकुल, ये आपस में AG और HB, ये दोनों बराबर गिवन हैं, तो तीसरी side अपने अप बराबर तो ये SSS के rule से ये बिलकुल congruent हो जाएंगी, तो यानि कि पहला option बिलकुल correct है, दूसरा देखते है, CDE और DEB, CDE, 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 यानि कि ये वाला triangle देखे, कौन से वाले की बात कर रहा है, ये, और DEB, DEB, यानि कि ये पूरा triangle DEB, तो ये भी बिलकुल congruent होगी, क्योंकि ये parallel में है, इनके बीच में, इनकी height का concept भी यूज कर सकते हैं, हमने अभी verify किया है कि ये वाली बज़ा इसके बराबर है, तो इसके मतलब ये भी बराबर होगी, इसके, ठीक है, और आपकी, अगर हम देखेंगे तो ये बज़ा तो दोनों में common है, और ये आपस में parallel है, इनकी height बर बराबर same है, तो ये तीसरी बज़ा ये DB और CE बराबर हो जाएंगी, यानि कि ये वाला statement भी बिल्कुल correct है, अब देखते हैं, HFB, HF और B, यानि कि ये वाली triangle, ये congruent है AFG के, AFG क्या हमें, इनकी इन दोनों triangles के बारे में कुछ given है, वह इसके बारे में, इसके बारे में, कुछ given है, कुछ नहीं given, तो इसके बारे में हम नहीं कह सकते हैं, कि दोनों congruent होगी या नहीं, तो इसके मतलब मेरा first and second only correct answer होगा, option B, ठीक है, आगे बढ़ते है, क्यारा two circles with center, M and N, have radii 5 cm and 8 cm respectively, ठीक है, these circles touch each other externally at point T, बना लेते हैं, भई, मान लेते हैं, यह एक circle है, बड़ा circle जिसकी radius 8 मानूँगा मैं, और एक छोटा circle है, जिसकी radius मैं मान लेता हूँ, कितनी 5, और यह touch करते हैं, externally at point T, ठीक है, यह इस T point पर touch करते हैं, और इनके जो center है, अच्छा, यह 5 cm वाला ऐसे करते हैं, 5 cm वाला पहले बना लेते हैं, क्योंकि data view C के हिसाब से given है, तो कोई गलती नहीं हो भी, ठीक है, तो यह externally T point पर touch करते हैं, तो यह राप का T point, ठीक है, और दीखे, जो M और N है, 5 cm जिसकी radius है, उसकी center है M, और जिसकी आठ है, उसका center है N, ठीक है, कहरा है, A line PR is done such that M, T and N lie on PR, तो हमने एक line खींची है, इस तरीके से, क्या है, तो हमने एक line खींची है, इस तरीके से, क्या है, PR एक line कींची है, यह P है, और यह R है, और दीखे, और भी कुछ given है, आपको P being closer to M, इस M के closer है P, ठीक है, प्रॉम P, एक tangent PQ बरावर 12 cm is drawn to the circle, with center M touching at Q, तो इस M center वाले circle पर एक tangent draw किया जाता है, जो circle को Q पर touch करता है, ठीक है जी, और इस tangent की length भी given है, आपको 12, ठीक है, किया रहा है, end from R, another tangent, Rs बरावर 15 cm is drawn to the circle, with center M touching at S, तो यहां से भी एक tangent draw किया जाता है, जो S पर touch करता है, और इसकी length कितनी है, PQ की बारह है, और इस RS की 15 है, ठीक है जी, किया रहा, what is the length in centimeter of PR, तो देखिए, इस question में है नहीं, कुछ बस बनानी की कोशिस किया, concept वही यूज होंगे आपके, अब आप मुझे एक चीज़ बताए, अगर इसकी radius 5 है, तो इसका मतलब ये भी 5 और ये भी 5, अब आपको ultimately ये वाली length और ये वाली length निकालनी है, ठीक है, तो आपका question बड़ी आराम से हो जाएगा, ये total length थी, तो पुछिए आप से PR की, अब आप मुझे एक चीज़ बताएंगे, अगर मैं यहां से इसको मिला देता हूँ, तो भाई ये एक right angle triangle बन गी नहीं बनी, आपके इंगे सर बिलकुल बन गी, radius और tangent के बीच में 90 degree, ठीक है, अगर मैं इस two पूरी यहां से यहां तक देखता हूँ, तो ये कितनी length आ जाएगी, ये आईगी आपकी, भाई, ये radius है 5 तो 5, 12, 13 है, तो ये 90 degree सामने 13 है, तो यानि कि ये total length आगी आपकी 13 है, यहां से यहां तक, ठीक है, अब सेम इस में देखिए, इस वाले circle में, अगर मैं इसको मिला देता हूँ, तो ये 90 degree का, ठीक है, तो ये radius कितनी है, 8, तो 8, 15, 17 है, तो यहां से यहां तक ये वाली length कितन 37 और 33, तो टोटल लेंथ जो होगी PR कि वो होगी आपके 43, यही आप से पुछा है, ठीक है, था नहीं question में, बस बड़ा बनानी के कोशिस है, आगे बढ़ते हैं, क्यारा, AB is parallel to DC, in a trapegium ABCD, given that, AB greater than CD, तो बना लेते हैं, भई एक trapegium, AB greater than CD है, तो यानि कि A, B मैं नीचे वाली रखता हूँ, C और D, ठीक है, and the diagonals AC and BD intersect at O, तो भई इसके diagonals हैं, वो O पर intersect करते हैं, यह AC रहा diagonal, दूसरा diagonal रहा आपका BD, और यह O पर intersect करते हैं, ठीक है, O पर intersect करते हैं, ठीक है, क्यारा है, AO, 3X माइनस 15 है, AO, यानि कि यह वाली लेंद आपको, 3X माइनस 15 गेवन है, O, B बराबर X पलस 9 है, O, B, यहनि कि यह कितनी है, आपकी X पलस 9, ठीक है, OC X माइनस 5 है, and OD 5 है, यह वाली लेंद आपको गेवन अ 5, क्यारा है, X has two values, X1 and X2, then, what is the value of X1 square plus X2 square, देखिए, कई सिक्टमा आया, यह वाला question, और है कुछ नहीं, इस question में, देखिए, आपको पता होनी चाहिए, भई, यह आपस में, यह दोनों triangle साप में, आपस में similar होंगी, इस case में, कौन-कौन सी, एक तो यह वाली triangle, और एक आपकी यह वाली triangle, दोनों similar होंगी, और similarity होगी तो आप directly याद रखिए, कि इन दोनों का product, इन दोनों sides का product, इन दोनों के sides के product के बराबर होगा, अभी आपके पास time कम है, पूरा concept जानने के लिए, तो यह याद रख लीजिए इन दोनों का product इन दोनों के बराबर होगा ठीक है तो मैं करूँगा भई 5 इंटू में 3x-15 बराबर यह कितना होगा आपका x-5 इंटू में x-9 ठीक है अब आप दिखें इनकी गुना कर लीजिए कितना बन जाएगा आपका वही पांतिय पंद्रे एक्स माइनस में 15 55 बराबर यह बनेगा आपका x-square x-square प्लस 9x-4x तो माइनस 5x प्लस का 9x यानि कि प्लस का 4x बचेगा और माइनस में 45 ठीक तो यह सारा डाटा इधर ले जाएगा तो कितना बन जाएगा आपका x-square ठीक है बराबर 0 आपको पता है भी 36 36 और 511 तो x की वैलू जो आ जाएंगी दोनों वह आ जाएंगी आपकी x की दो गिवन है ना आपको x1 और x2 तो x1 और x2 इनकी वैलू आ जाएंगे आपकी 5 और 6 आप से पूछा है यह बनेगा आपका 55 25 पलस में 36 36 और पत्चीस एक सट अंसर होगा आपका 61 ऑप्शन भी ठीक है ऐसे तो इजी क्वेस्चन था आपको कौन से पता होना चाहिए आगे बढ़ते हैं करा बाइडिक्रीजिंग सत्रे डिग्री रॉम इच ओफ दी एंगल दी रेशियो विकम्स इतना करा देन दी रेडियन मेजर आप ग्रीटेस्ट एंगल दीखिए अगर मैं प्रितिक एंगल में से सत्रे घटा दूंगा तो टोटल 180 मैं से सत्रेती क्यामन घट जाएगा ठीक है तो कितना बचेगा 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 यह बचेगा आपका 129 ठीक है 139 तो मैं कहूंग 7 4 11.34 है 14 की value आपको गिवन है 117 4 11.34 है 139 तो यहां से आपको निकालना है 7 की value ठीक है तो एक की value होगी आपकी behavi 129 बटे में 14 है और 2 मैं आएगा आएगाा आपका 7 ठीक अब यह क्या है यह है आपका जब 17-17 घटा के हो वाली वैलू तो आप इसमें अगर 17 एड़ कर देते हो तो आपका actual वैलू आ जाएगी ठीक है भाई पिरती एक मेंसे 17-17 घटा है था ना तो यानि कि यह वाला एंगल है तो इसमें भी 17 जुड़ेगा तो यह कितना बन जाएगा आपका साथ दूनी चौद है तो यह बना आपका 17 दूनी 34 और 129 कितना बना आपका एक सो 168 अपॉन में टू यह डिगरी में है आप से पूछा है रैडियन मेजर तो भाई पाई भाई एक सो सी से मल्टिप्लाई कर दीजिए बस ठीक है तो कितना बन जाएगा आपका 163 पाई अपॉन में एक सो सी दूनी 360 अन्फर होगा आपका दिस वन 163 पाई अपॉन में 360 यानि कि ऑप्शन सी ठीक है दोस्तों आगे बढ़ता है देखे दोस्तों अगले क्वेस्चन में क्या कर रहा है इन्हें ट्रेंगल पीक्यू आरेस इंट्रसेक्ट्स पीक्यू एड़ पॉइंट एस तो मैं एक ट्रेंगल बना लेता हूं आपके सामने बही मान लेते हैं ये ट्रेंगल है पीक्यू आर ठीक है डिसाइड ओफिट रेंगल क्यू आर बराबर 36 यू आर ये 36 है ठीक है, and SQ बराबर 27, अच्छे ये बोलाए न, RS intersects PQ, RS PQ को intersect करता है, RS ये मने line खीज़ दी, तो PQ को S पर intersect करता है, ठीक है, SQ बराबर 27, SQ, ये 27 है, ठीक है, RS 18 है, RS, यानि कि ये वाली length आपको given 18 है, angle Q, RS बराबर angle Q, PR, angle Q, RS, ये वाला angle अगर alpha है, तो angle Q, PR, ये वाला angle भी आपका alpha है, ठीक है, ठीक है, what is the ratio of the perimeter of triangle PRS, PRS कौन सा भई, PRS, यानि कि मैं आपको represent करके बता देता हूँ, ये PRS, इसके perimeter का ratio किसके साथ मैं, angle QSR, angle QSR, यानि कि इसके perimeter के साथ मैं, ठीक है जी, अब आप ध्यान से देखिए, अगर मैं इन दोनों triangle की बात करता हूँ, तो आप मुझे चीज़ बताईए, कि भई, ये दोनों angles, देखे, अगर मैं पूरी triangle की बात करूँ, Q, PR, और मैं triangle QSR की बात करूँ, तो ये वाला angle तो भई, दोनों में common है, ठीक है, और ये वाला angle क चोटी वाली triangle में तो ये वाला angle बचा, ठीक है, और बड़ी वाली triangle में आपका ये वाला angle बचा पूरा, ठीक है, भई, ये angle common दोनों में, ये green वाली में और पूरी triangle में, और ये angle alpha है ग्रीन वाली में तो पूरी triangle में ये वाला angle भी alpha है, ठीक है, तो तीसरा angle आपका ये वा वाली में और पूरी वाली में यह वाला बचा ठीक है आपसे पूचा क्या है इनके पहरी मीटर का रियश्यो ठीक है तो वहीं इसका perimeter कितना हो जाएगा पहले तो देखिए इसकी तो मुझे तीनों side given है ठीक है आपको इस वाली triangle की निकालनी है ये वाली side भी और ये वाली side भी ठीक है अब देखिए भाई इस मैं green वाली में देखूं तो common angle के सामने आपका कितना है अठार है upon मैं पूरी बड़ी triangle में देखूं तो इस common angle के सामने कितना है पी यार बराबर अब मैं ऐसी value लोगा जो मेरे को दोनों value पता चल जाए ठीक है तो अगर मैं alpha देखता हूं तो green वाली में alpha के सामने 27 है और पूरी बड़ी triangle में alpha के सामने कितना है 36 तो यहां से PR की value नकाल सकते हो आप आराम से ठीक है बराबर अब बचा आपका तीसरा common angle ठीक है यह ps plus में 27 लिख देते है चलिए ps plus में 27 ठीक है दोस्तों अब आप देखिए अगर मैं देखता हूं तो यहां से बई 937 नो चौक 36 और तीन जिंग 18 तो छेचौक 24 पी यार की length तो आ जाएगी आपकी 24 ठीक है और यहां देखता हूं तो यह 3 वटे 4 है ठीक है तो अगर मैं इसको यह 3 वटे 4 निकल के आया है मेरा तो इसको लिखिए 3 वटे 4 के बराबर ठीक है इन दोनों को मैं अगर equate करता हूं तो यह बन जाएगा मेरे कितना देखिए आपका 3 से कटेगा यह बार है बार है चौक 48 में 27 जाएगा तो आपका 13 और 8 21 बनेगा तो यहां से ps की value कित साइस 48 हो जाएगा ना और यह PR निकल के आई आपकी 24 अब आप इन तीनों का perimeter का पूछा है न रेशियो पहले कौन सा है पी आर एस पी आर एस तो यानि की भाई 24 और 8 कितना हो जाएगा 42 42 कितना हो जाएगा त्रेश्यो इसका हो जाएगा आपका 27 और 845 45 और 36 कितना होगा 81 ठीक है तो काट लिजा भई 97 63 और नो नाम 81 यानि कि 7 रिशियो 9 होगा आपका अंस्वर ऑप्शन सी ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं देखें दोस्तों अगले क्वेस्चन में क्या कहा रहा है टू पैरलल कॉर्ट्स ओफ लेंथ 5 यूनिट्स और 8 यूनिट्स आर ऑन और इनकी लेंथ 5 यूनिट्स और 8 यूनिट्स रेस्पेक्टिवली ठीक है तो मैं डारेक्ली इस तरीके से मिला देता हूं ठीक और इनके सेंटर के सेंटर को अगर मैं मिलाता हूं तो ये इसकी रेडियस निकल के आ दोनों ठीक है रेडियुस कितने कितनी है है फैवन है और यह टोटल लैंद अगर मैं 5 मानता हूं तो कितना आधी होगी ़एगा कि गया निकालनá तो आप को आख में होगत है तो इसके हाफ कितने होगी चार ठीक है यह 90 डिगरी यह 90 अप आपको एनके जो यह crchan के बीच की डिस्टरान्य है तो आप यह उपर वाल से मैं ने जो दिखाया और एक ट्रेंगल आपको यह वाली मिल झो इन यज़ दिखाया है तो आप यह वाली लेंथ निकाल ले यह वाली निकाल दीजिए दोनों को जोड़ दीजिए ठीक है तो अगर मैं ग्रीन वाली के देखता हूं तो सच्छा तो नंचास मैं से 6.25 गटाएंगे उननचास माइनस 6.25 तो कितना बनेगा भई उननचास मैं तो इसका आप अंडरूट में निकालेंगे तो कितना बनेगा आपका लगबग 6.54 आ जाएगा आप निकाल के देखिएगा ठीक है और अगर मैं इसका देखता हूं सच्छा तो नंचास मैं सो लगए तो यह आएगा आपका अंडरूट में 33 ठीक है तो अंडरूट में 33 कितना बन जाएगा आपका यह आएगा आपका 5.7 सेवन कि 5.7 और आपका 5.7 कि कुछ भी लगा लीजिए आपका 5.7 क्या स्पास ही आएगा ठीक है तो यह बनेगा आपका आप देखेंगे तो 5.7 7, 8 8 कर लीजिये नहीं तो ठीक है 8, 4, 12, 7, 5, 12 और चावर पांच गया और एक बार है तो 12.2228 के आसपास आएगा यह 12.28 यानि कि option भी आपका answer होगा दोस्तों ठीक है यह approximation का थोड़ा वो था इसमें बागी question तो आसान था आगे बढ़ते हैं करा आर विसेज तो यूजेश टेक अफ लेंथ 6 यूनिट्स एज कॉमन इंटर्नल टैंजेंट तू दी टू सर्कल्स ऑफ दी रैडियस टू यूनिट्स एंड थ्री यूनिट्स वट कैन बी दा मैक्सिमम डिस्टेंस इन यूनिट्स बिट्विन दी सेंटर्स अफ दी सर्कल कि मैक्सिमम डिस्टेंस कब हो सकती है जब आप इनका ट्रांस्वर्स कॉमन टैंजेंट निकालते हो ठीक है तो भई मान लेते हैं यह दो सर्कल है और आर विसे टी यूजे श्टेक उप सिक्स यूनिट्स एज़े कॉमन इंटर्नल टैंजेंट टू दी तू सर्कल्स ऑफ रेडियस टू यूनिट्स एंड थ्री यूनिट्स रेस्पेक्टिवली ठीक है जी तो यह आपको अल्टिमेटली क्या नकालना है डाग्राम भी बनाने चूर्डिस एके ज़रितनीं आपको ट्राण्स पोमें टेंजेंट संशक्राइन का गौनचेप्ट यूज करना है ठीक है जिसकी लेंथ आपको आज्रेडी घिवन से आबर डिस्टेंस ब्टूइन डी सेंटर्स अगर मैं दी मानता हूं तो डी सोच यह को फिर उपने जाएगा आपको थोड़ा सोचना था आगे बड़ते हैं गब तक्रहाँ सी डिघ चैने टो ए सरकल औप सरकंफ्हेरंडेंच 88 सेंटीमेट्र अगर देखिए इससी सर्कल का कके चैकांफ्हेरेंच 88 यह तो उसकेब से रैडियेंस कितनी होगी 14 Αंटिमेटर यह ध्यान रखी चावाली सेंटीमेटर old तो अगर circumference 44 है तो radius होगी 14 cm, with center O, ठीक है, cd क्या है, एक tangent है, तो बना लेते हैं, भई, यह cd एक tangent है, ठीक है, oc cuts, circle at P, तो यह इसका center क्या है, O, cd यह एक tangent है, ठीक है, ठीक है, देखते हैं, यहां यहां आगे है, cd एक tangent है, oc cuts, cd is a tangent to the circle of this and at center O, oc cuts the circle at P, तो यह oc circle को P पर cut करता है, ठीक है, यह P पर, ठीक है, while O, d cuts circle at V, तो O, d, तो यह बिलकुल यहां तक है यह, ठीक है, इस तरीके से, तो भई, क्या कह रहा है, ठीक है, O, d cuts circle at V, तो यह O, d हो गया, यह V पर cut करता है, ठीक है, angle cod 90 है, angle cod, यह वाला angle 90 degree है, ठीक है, length of PC is 6 cm, PC की length आपको गयवान है 6 cm, radius कितनी है भई, चौध है, ठीक है, radius चौध है, यहां से हम निकाल चुके है, circumference से, तो यह हो जाएगी आपकी चौध है, यह total length कितनी होगी, आपकी चौध है, ठीक है, what is the half of CD, od exceeds oc by 1, od exceeds oc by 1, तो oc कितना है भई, oc आपकी 20 है, टोटल, तो od कितनी हो जाएगी है, टोटल कितनी हो जाएगी, 21, ठीक है, तो आप से बोल रहा है, length of CD, तो आपको पता है, 20, 21, 39 का triplet होता है, तो CD के length आजएगी, 29, और उसका भी पूछा है, आपसे half, half of CD, तो यानि कि इसका half, यानि कि चौध है, 0.5, ठीक है, दोस्तों, option B, आपका correct answer है, आगे बढ़ते हैं, किरा इने circle, O is the center, and AOB is diameter, तो ये एक circle है, AOB एक diameter है, तो बना देते हैं, A, center O, और ये B, ठीक है, AT is a tangent to circle, AT एक tangent है, AOB is diameter, and AT is tangent, तो ये मैंने बना दिया, AT, ठीक है, tangent to the circle, line TB, intersect the circle at Q, PB, Q पर intersect करती है, तो देखें, ये वाला question दोबारा, आया है, ठीक है, same concept के ऊपर, ये Q पर intersect करती है, ठीक है, given that angle AOQ 90 है, AOQ, AOQ 90 है, 94, ठीक है, ये वाला एंगल आपको given है, कितना, 94, आप से पूछ रहा है, ATQ, ATQ, ये वाला एंगल आप से पूछ रहा है, दिखिए, आपको पता है, radius और tangent के बीच में 90 डिगरी, ठीक है, अब आप ध्यान से देखिए, अगर मैं बात करता हूँ आप से इस वाली आर्क की, इस आर्क द्वारा, अगर center पर 94 है, तो इसी आर्क द्वारा circumference पर कितना बनेगा, 47, ठीक है जी, अब आप ध्यान से देखिए, इस पूरी triangle मैं A, T, Q की बात करूँ, यह आपका 90 है, यह angle 47 है, तो दोनों का सम कितना हो गया, 137, और तिरभुजगे तीनों angles के सम कितना होता, 180, तो 180 मैं से, अगर मैं 137 घटा देता हूँ, तो 10 में 7 गए, तो 3, 17 में 13 गए, 4 तो 43 डिगरी, आपका answer आएगा, यह 43 डिगरी, ठीक है, option B, answer रहा, अच्छा question था, easy question था, आगे बढ़ते हैं, देखें दोस्तों, अगले question में क्या कह रहा है, PBA and PDC are two sequence, देखें, PBA और PDC दो sequence है, AD क्या है, diameter है, यह diameter है, ठीक है, center O है, यह रहा, कह रहा है, angle A 30 है, P 20 है, यह 30 रहा, यह 20 रहा, ठीक है जी, आप से पूछ रहा, measure of angle DBC, DBC, यह वाला angle, तो देखें, ध्यान से समझेंगे दोस्तों, अगर मैं बात करता हूँ, इस वाली arc BD द्वारा, अगर circumference पर angle 30 है, तो इसी arc द्वारा इधर भी circumference पर 30 टिगरी का बनेगा, आप कहेंगे सर, बिलकुल, अगर मैं बात करता हूँ, इस वाली triangle ADP की, तो यह 30 और 20, 50, तो यह वाला angle 30 angle कितने का बचेगा भई, 130 का, या फिर ऐसे समझें, कि 30, 20, 50, तो यह इसका exterior angle कितना होगा, 50, ठीक है, ठीक है जी, अब आप देखें, इस triangle, अगर मैं इसको नाम दे देता हूँ, Y, इस point को, तो C, D, Y triangle में इसका exterior angle कितना होगा, 50 और 30, 80, ठीक यह अर्दवर्त में बना angle 90 degree, यह 90, यह 30, तो यह वाल angle कितने का बचेगा, आपका 60 degree का, ठीक है, अब इस triangle की बात करता हूँ, मैं Y, D, B की, यह 80, 60, 140, तो तीसरे angle कितने का बचेगा, 40 degree का, यह यह आप से पूछा था, ठीक है, option D, आपका correct answer होगा, अच्छा question था, कई concept य देखें, दोस्तों, अगले question में क्या कह रहा है, PQ is the diameter of a circle with center O, ठीक है, PT is tangent, touching the circle at P, देखें, बना लेते हैं भई, क्यारा, PQ is the diameter, यह रहा आपका PQ diameter, PQ diameter है, of the circle with center O, PT is tangent, PT एक tangent बना लेते हैं, भई, मान लेते हैं, यह PT है, यह tangent है, ठीक है, touching circle at P, ठीक है, the secant, QT intersect the circle at S, QT, S पर intersect करता है circle को, तो यह रहा आपका QT, और यह circle को S पर intersect करता है, ठीक है, O and S are joined, O और S को join कर दिया जाता है, ठीक है, same concept के उपर, इनी 25 questions में 2-3 questions आ चुके हैं, angle SOP 104 है, SOP, यह 104 है, ठीक है, ठीक है, दिखनी रहा, उससे कोई मतलब नहीं, आप diagram बनाई है, कह रहा, what is the, major in degrees of angle PTQ, PTQ, दीक है, same question है, बस data value जा लग दिये हैं, आपको, यह वाल एंगल पूछा है, अब आप मुझे बताइए, इस वाली आर्क द्वारा, आर्क PS द्वारा, अगर सेंटर पर 104 है, तो circumference पर कितना बनेगा भई, बामन degree, इसका half, ठीक है, और यह radius or tangent के बीच में 90 degree, 90 और बामन 142, ठीक है, तो यह तीसरा एंगल कितने का बचेगा, 38 degree का, बस यही पूछा था, option D, आपका correct answer, आगे बढ़ते हैं, क्यारा PQ and RS are the two chords of a circle, such that PQ बारह है, और RS 20 cm है, and PQ is parallel to RS, ठीक है जी, 20 और 12 है, तो वैसे देना चाहिए था, एक साइड है, दोनों साइड है, बट एक साइड ही बना लीजिए, ठीक है, तो यह बड़ी वाली center के नजदिक बनाएंगे, और यह छोटी वाली center से दूर बनाएंगे, ठीक है, तो PQ 20 है, ठीक है, तो यानि कि यह अगर मैं center से एक perpendicular डाल देता हूँ, पहले तेन के उपर, ठीक है, midpoint पर मिलेगा, यह perpendicular, तो इसका मतलब यह total 20 थी, तो यह 10 हो जाएगी, और यह total कितनी है, बार है, तो यह total बार है, तो यह 6 हो जाएगी, ठीक है, if the distance between the PQ and RS is 4 cm, PQ और RS, PQ बार है, तो यह PQ है, और यह RS है, और PQ RS के बीच में कितनी है, 4 cm के distance, ठीक है, then the diameter of the circle, देखिए, अगर मैं इनको, यह भी हमारी radius है, और यह भी हमारी radius है, ठीक है, तो यह आपकी R, यह आपकी R, ठीक है, इसका वैसे एक direct concept भी होता है, बट रटने वाली चीज़ा नहीं, आप actual में कैसे करेंगे, वो देखिए, अगर मैं इसको X मान लेता हूँ, ठीक है, आपसे पूछा क्या है, diameter, अगर मैं इसको X मान लेता हूँ, तो यहाँ से दिखेंगे, वह यह आपकी 10 है, यह R है, यह X है, तो आपकी R square कितने बनेगी, X square, प्लस में 100, ठीक है, और इस वाले में R square के बराबर यह क्या बनेगी, भाई यह आपकी R है यहां से यहां तक, तो आपका 6 square प्लस में X plus 4 square, तो आपका 36 plus में X square प्लस में, मैं डारेक्ट खोल देता हूँ, इसको X plus 4 square, प्लस में 16, प्लस में 4 दूनी 8 X, ठीक है, इतना ही करने में क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा आपको, भाई यहां से X square से आपका X square कट जाएगा, ठीक है, तो यह बनेगा और 16 बामन, तो यह बनेगा इधर जाके 48, ठीक है, 48 तो 8 X बराबर 48 तो X की वेलु कितने आ जाएगी आपकी 6, यह आगी आपकी 6, एक्स की वेलु किसी में भी रख दीजिए, बराबर 36 36 पलस में 100 136, ठीक है, तो आर की वेलु कितने आ जाएगी पॉजिटिव, यानि यह अंडर रूट माएगा आपका, तो यह कितना आ जाएगा, यह तो इधर आएगा, आर की वेलु आप अंडर रूट माएगी, तो यह आपका 4 से 2 बाहर निकालेंगे, तो यह बचेगा आपका 4 तीया बाहर है, बचाए एक 4 चॉक 16, दो अंडर रूट 34 सांसर होगा, आपका ओप्शन ए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, किराए, find an altitude in centimeter from the vertex Q, two side PR, तो भई, एक ट्रेंगल बनाते हैं, पहले तो, PR of triangle PQR, तो देखें, भई, PQR, कह रहा है, PQ 40 है, PQ 40 है, PR 40 है, यह भी 40 है, तो same question है, यह पहले भी पूछा जा चुका है, data change करके हमने किया था, ठीक है, यह 60 है, आप से पूछा है, Q से, find the altitude from Q on side PR, तो भई, आप से यह पूछा है, Q on side PR, तो अगर मैं इसको नाम दे देता हूँ, for example, X, ठीक है, तो यह वाली length आप से पूछी है, H, ठीक है, और अगर मैं यहां से एक perpendicular डाल देता हूँ, अपनी तरब से, तो भई, आपको पता है, यह एक ISO slash triangle है, तो यह इसके midpoint पर मिलेग यह 60 है, तो यह 30 होगा, और यह भी 30 होगा, ठीक है, और इस point को मैं नाम दे देता हूँ, Y, ठीक है, आप देखिए, वही, अगर मैं इस triangle की बात करता हूँ, आप से, triangle Q, Y, P की, तो यह 22 नी 40, यह 20 तीया, 60, sorry, देखिए, यह 3, 4, 0, 0 तो हम रख देंगे, यह 3 है, यह 4 है, यह 3 है, तो 4, 16 में से 9 गई, तो अंडर रूट साथ बचेगा, और 0 रखेंगे, ठीक है, भाई, चालीस के सुकेर में से, इदिकिया, आप ऐसे समझे, 16, 100 में से 900 जाएगा, तो अंडर रूट में 700, ठीक है, तो यह बनेगा आपका 10 अंडर रूट साथ, ठीक, अब आप मैं इसमें कॉंसेट यह यूज होगा, कि अगर मैं इसको हाइट मानता हूँ, और ट्रेंगल का एरिया निकालता हूँ, तो क्या बनेगा आपका एक बटे दो, परपेंडिकुलर, यानि कि 10 रूट साथ, इंटू में हाइट, इंटू में बेस, ठीक है, तो यानि कि 60, बराबर, अगर मैं ये वाली हाइट मानता हूँ, और ट्रेंगल का एरिया निकालता हूँ, तो ये बनेगा एक बटे दो, इंटू में परपेंडिकुलर कितना है, इंटू में हाइट 20 कितना है, 40, इसको आप सॉल्व कर लीजिए, क्या बन जाएगा, आपका एक बटे 2 से तो एक बढ़ते हैं, क्या रदी सेंटर्स ऑफ दू सर्कल्स ऑप्रेडिया, बी सेंटीमेटर एंड थाटीव सेंटीमेटर आपर्ट वट इस बीरेशियो और दी लेंट ऑप दिडारेक्ट कोमन टेंजेंट टू दी लेंद आप दी ट्रान्स वर्स कोमन टेंजेंट दोनों कोमन टेंजेंट और कोम टेंजेंट ठीक है, तो भाई डी सुकेर यानिकी छतीस सो, या फिर ऐसे करिए, साट का सुकेर माइनस में, आर वन माइनस आर टू का सुकेर, तो भाई 32 में से 20 जाएगा तो बारह बारह का सुकेर, ठीक है अंडर रूट में, अब आप देखे एक एक बार तो इनका सम कर दीजिए, बहतर, और एक बार इनका डिफरेंस ले लीजिए, बीस में से 22 में से 20 जाएगा तो बारह ही बचेगा, तो डिफरेंस लेंगे तो 60 में से 12 जाएगा, तो कितना बचेगा आपका 48, ठीक है, अंडर रूट में, ये छती दूनी बहतर तो 6 आजाएगा बाहर, और दो बचेगा, 16 ती 48, तो 16 से 4 आजाएगा, और तीन बचेगा, तो दो तीय छे बचेगा, अंडर रूट में, ठीक है, और यहाँ देखते हैं, तो 60 का सुपियर, माइनस में, आरवन, पी-सी-टी में क्या होगा आपका, दोनों जुड़ ज़एंगे, आरवन प्लिस रटू, तो 32 बामन का सुपियर, ठीक है, एक बार तो भी इनका सम करेंगे, तो 60 और बामन कितना हो जाएगा, आपका 100 बार है, ठीक है, 100 बार है, इनका डिफ्रेंस कितना हो जाएगा, आपक बचेगा इंटू में यहां से चार दुन्याट दो बचेगा और यहां से तो दो दूनि यहां सत दूनि 14 है तो भाई आपका अगर इंका रिशियो लेंगे तो दिखिए आपका चार से 4 कर जाएगा दो से कटेगा भी त इन बार और यह रूोट में भी आप काट सकते हो तो यह बचेगा 7 बहंजिक अलग लग warrior Heute में लिखेंगे अंडरुटि दो सयवन इसको अंडरुट उन मिरूट थरी तो आपका बचेगा तीन रूट तीन र से इ lot root 7, answer होगा आपका 3 root 3, ratio root 7 3 root 3 root 7, option A ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्यारा इन A, right angle triangle ABC, such that angle BAC 90 है तो बना लेते हैं भई BAC 90 है तो BAC 90 है BAC 90 है BAC 90 है तो BAC 90 है AD perpendicular है perpendicular to BAC यह हमने एक perpendicular डाल दिया BAC पर AD ठीक है, if area of triangle ABC 63 है ABC, पूरी triangle का area 63 है and area of triangle ACD ACD, इस वाले का area कितना है 7, तो मैं मेरे को तो ratio से मतलब है के वल ठीक है, तो AC 5 है AC 5 है, देखे, इस वाले का है अगर मैं total ABC में लिखी देता हूँ ABC का area है 63 और ACD का area है कितना, 7, यह area का area के वान है मुझे, AC 5 है यह AC 5 है तो आप से पूछा है then the length of BC BC, तो भाई यह 90 degree के सामने 5 है तो यह 90 degree के सामने यह BC आप से पूछा है तो भाई यह दोनो similar triangle है क्योंकि 90 degree, 90 degree के common angle है तो तीसरे angle अपने अब बराबर तो भाई मेरे को तो ratio से मतलब है ठीक है, तो ratio बनेगा आपका साथ नाम 63, तो 9 ratio 1 यह area का ratio हो, तो side का ratio कितना आजाएगा मेरा 3 ratio 1, ठीक तो अगर मैं बड़ी वाली triangle ABC के area side में, area से जो side निकले आई है वो है 3, और इसकी ACD की है 1 और मेरे को बड़ी वाली की length पूछिए BC की, और इस वाली की length मुझे given है 5, तो यहां से BC की length कितनी आजाएगी, पांती है पंदर है, ठीक है दोस्तो, option B आपका correct answer होगा, आगे बढ़ते हैं करा, ABC जे right angle triangle right angle that A, in such a way that AB बराबर AC है, ठीक है तो भाई यह मैंने एक right angle triangle बना ली ठीक है AB से एक right angle triangle है right angle that A A B C, ठीक है, जिसमें AB AC के बराबर है, यानि कि यह आपस में बराबर है, ठीक है and the bisector of angle B bisects ACD भाई इस angle B का angle bisector BC को, AC को D पर search करता है, यह बोला गया है ठीक है, तो यह इसका angle bisector BC को AC को D पर काटता है, ठीक है DM is perpendicular to BC तो DM BC पर perpendicular है तो यहां से मैंने एक perpendicular डाल दिया इस BC पर, ठीक है कह रहा है intersecting BC at M ठीक है AB बारे है AB बारे है तो यह भी बारे है क्योंकि दोनों बराबर गिवाने मुझे ठीक है BC बारे है रूट दो तो यह obviously इसको देने की भी जरुरत नहीं थे हमें पता, यह बारे है रूट दो ही होगा ठीक है find the length of side AD AD यानि कि इसकी length हमें बताने है अब आप मुझे एक चीज़ बताई, इसमें एक concept यूज होगा कि भाई किसी triangle में अगर यह angle bisector है तो जिस ratio में यह दोनों sides होती है उसी ratio में यह base को बांटती है ठीक है तो भाई इसका देखूँगा तो में यह कितना आ जाएगा 12 से 12 कर जाएगा 1 ratio root 2 तो यह आईगी आपकी value 1 minus में 1 bar है into में 1 minus में root 2 यह answer होगा यह फिर देखे अब यहां root 2 plus minus 1 है तो क्यों इसको मैं root 2 plus 1 लिख लूँगा तो यह root 2 minus 1 बन जाएगा root 2 minus 1 answer होगा आपका बार है root 2 minus 1 यानि कि option C अच्छा question था दोस्तों आगे बढ़ते हैं देखे दोस्तों अगले question में क्या कहा रहा है in the given figure O is the center of the circle A is the diameter and angle AOC 100 आप से पूचा है what is the value of CDE plus में CEA देखे CD CDE यानि कि यह वाला एंगल और CEA CEA यानि कि यह वाला एंगल ठीक है तो यानि कि यह वाला एंगल और CDA CEA CEA यानि कि यह वाला एंगल इनका सम्पूचा है अब आप देखे परही यहां देखे अगर मैं इस आर्क की बात करता हूँ AC आर्क की तो इस आर्क द्वारा अगर center per angle 100 है तो circumference per angle कितना होगा 50 तो यह वाला एंगल तो आगे आपका CEA पचास डिग्री ठीक है पलस में CDE का देखे इसी आर्क के द्वारा अगर center per 100 है तो circumference पर कितना होगा 50 डिग्री और यहां देखेंगे इस ट्रेंगल AED में तो यह अर्धवर्त में बना एंगल 90 डिग्री जिसमें से यह 50 है तो यह वाला एंगल कितने का पचास डिग्री का तो यह होगा आपका 40 डिग्री का 50 और 40 90 डिग्री आपका आंसर होगा option A ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं कि करा ए रेक्टेंगल विद लार्जेस्ट एरिया इस अगर आपको लार्जेस्ट रेक्टेंगल निकालना है तो आप एक जो हमारा एक सुक्यर फार्म में निकलेगा ठीक है यह द्यान रखिए वह एक सुक्यर होगा अ अ अ अ अ अ ठीक जाब दीखिए इसका जो डाइगनल होगा इस square का जो diagonal होगा वो इस circle का diameter भी होगा इसका radius कितनी given है 5 तो यह diagonal कितना होगा आपका 10 ठीक है और हमें पता है root 2 times of side अगर मैं इसकी side a मानता हूँ तो root 2 times of a बराबर 10 होता है ठीक है 10 को आप क्या लिख सकते हो 5 into में 2 तो यह root 2 से कटेगा root 2 times तो यानि कि a की value कितनी आ जाए तो आगी आपकी 5 root 2 आप से पूछा क्या है a rectangle with largest area is cut out हमने यह largest area हमने cut out कर लिया what is the area of the remaining portion ठीक है तो देखिए आपको area निकालना है इस वाले portion का यह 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 तो अगर मैं इस circle के area में से अगर इस square का area घटा देता हूँ तो मिरा आ जाएगा ठीक अगर मैं इसका area निका बनेगा मेरा a square तो यानि कि 55 25 दूनी पचास ठीक है यह तो आगे आपका 50 अब देखिए अगर मैं circle का area निकलता हूँ तो कितना बनेगा आपका पाई यह सपियर तो पाई कमान पाई तो पाई में गिवन है पाई आर सपियर आर कितना है भी आर देखिए आपको गिवन है तो पाउस पंजे 25 ठीक है तो 25 पाई तो अब इसका area आप निकाल हो गए तो 25 पाई माइनस पचास तो यहां से 25 में कमन ले लेता हूं तो कितना बनेगा आपका पाई माइनस में टू यह आंसर होगा 25 इंटू में पाई माइनस टू आप्शन भी ठीक है दोस्तों लास्ट कोस्टिन के तरफ मूग करेंगे तरह टू इक्वल सर्कल्स आर ड्रान ओन ए सुक्यर यह भी एक तरीके से मैंसरेशन का क्वेश्चन है द्रान ओन ए सुक्यर इन सच वी दैट अपोजट साइड ओफ दी सुक्यर फॉर्म्स अपोजट फॉर्म्स दी डामेटर ओफ इच सर्कल्स दीखें यह कहना क्या चाहरा है बही जो सुपियर है उसके अपोजिट साइड पर हमने दो सरकल बनाए है और इस तरीके से बनाए है कि ये जो डायामीटर है ये जो एक साइड है इस सरकल की वो इसका डायामीटर बनती है इस तरीके से ठीक है? ठीक है जी और दोनों तरफ बनाए हैं तो इधर भी बना देते हैं ठीक है? ठीक है जी तू देखिया आप समझे टू इक्वल सर्कल साद रान ओन एक सुक्यर एक सुक्यर पर बनाए है इन सचे वह दर द्यापोजिट साइड ऑफ दी सुक्यर फॉर्म सी डायमीटर तो ये अपोजिट साइड डायमीटर फॉर्म करनी है इनका फिक है जी, of the circle, if the remaining area of the square is 42, square का जो remaining area है तो remaining area कौन सा है भई? ये वाला, ये 42 गिवन है आपको what is the major diameter of the each circle तो एक्वल में आपको इसकी साइड ही निकालनी है, इस सुक्यर की, ठीक है? अब देखिए इस साइड कैसे निकल पाएगी? अगर मैं मेरे को ये remaining area given है अगर मैं इस total जो square है इसके area में से एक single circle का area घटा देता हूँ तो remaining portion का जाएगा अगर मैं इसकी side को A मानता हूँ ठीक है और जो मुझे निकालनी भी है तो भाई इसका area कितना होगा A square माइनस में अगर मैं यहां देखता हूँ तो भाई ये जो circle है इसकी radius कितनी होगी आप कहेंगे sir A by 2 ठीक है तो कितना बनेगा आपका पाई A by 2 भाई पाई आर सो केर बनेगा ना तो यानिकि A square by 4 ठीक है यही बनेगा और यह गया बनेगा आपको 42 के ठीक तो 4A square 4A square माइनस में पाई देखे मैं A square common ले लेता हूँ एक काम करता हूँ A square मैं common ले लेता हूँ तो यह बनेगा 4 माइनस में पाई बराबर 42 ठीक है तो इसका 22 बटे साथ कर लीजिए भई A square बराबर A square इंटू में यह बनेगा आपका देखे मैं लग सॉल कर देता हूँ इसको 4 माइनस में 22 बटे साथ 28 में से 22 गए तो 6 बटे साथ ठीक है 6 बटे साथ बराबर 42 तो इसको हम जब simplify करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका 6 सत्ते 42 साथ साथ उननचास तो एक ही value कितनी आ जाएगी आपकी 7 ठीक है एक ही value 7 है आपसे पूछा है diameter तो diameter कितना हो जाएगा भई साथ दूनी चौध है answer होगा आपका 14 option C ठीक है दोस्तों तो यह बहुत अच्छे questions थे 25 questions मैंने आपको करवाने की कोशिस किया अब यह बागी questions हम करेंगे कल ठीक है दोस्तों तो इस lecture में हम केवल 25 questions solve करेंगे और मैं साम को भी आपको 25 questions प्रोवाइड कर दूँगा डिपेंड करेगा कि आपका response कैसा रहता इन 25 questions पर ठीक है दोस्तों तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में तब तक के लिए अपनी पढ़ाई को continue रखें थैंक्यू सो मच